Bollywood actor Mithun Chakraborty की सेहत में अब सुधार है और उन्हें जल्द ही हॉस्पिटल से डिस्चार्ज कर दिया जाएगा। सीने में दर्द की शिकायत के बाद एक्टर को कोलकाता के एक प्राइवेट हॉस्पिटल में एडमिट कराया गया था और डॉक्टरों ने बताया था कि उन्हें ब्रेन स्ट्रोक आया था। हॉस्पिटल की मेडिकल फैसिलिटी द्वारा जारी किए लेटेस्ट हेल्थ अपडेट में बताया गया है कि मिथुन अब स्टेबल हैं और लगातार उनकी तबीयत में इम्प्रूवमेंट देखने को मिल रही है। एक्टर अब पूरी तरह से होश में भी हैं और रिकवरी प्रोसेस के दौरान काफ़ी एक्टिव दिख रहे हैं। डिस्चार्ज किए जाने से पहले उन्हें कुछ टेस्ट से भी गुजरना होगा, जिसके बाद एक्टर को वापस घर भेजने का फैसला लिया जाएगा। mithun chakraborty की सेहत के बारे में खबर मिलने के बाद पूर्व क्रिकेटर सौरव गांगुली और पश्चिम बंगाल बीजेपी प्रमुख सुकांत मजूमदार उनसे मिलने भी पहुंचे थे। mithun chakraborty अभी बंगाली फिल्म शास्त्री की शूटिंग कर रहे हैं और इस फिल्म में उनकी को स्टार देबश्री रॉय ने बताया कि एक्टर की सेहत अब पहले से कहीं बेहतर है और उन्हें आईसीयू वार्ड से भी बाहर शिफ्ट कर दिया गया है। आपको बता दें कि mithun chakraborty को जनवरी 2024 में उनके भारतीय सिनेमा में अद्वितीय योगदान के लिए पद्म भूषण से भी सम्मानित किया गया था।